और अब आगे बढ़ेंगे एक बड़ी अपडेट के साथ वारारसी से इस वक्त हमारे पास है वहाँ के ज्यानवापी परिसर में लगातार दूसरे दिन बीते चार घंटों से ASI का सरवे जारी है बड़ी खबर यह है कि प्रशासन के हस्तकशिप के बाद ग्यानवापी का तैकाना खोल दिया गया है जी ये बड़ी अपडेट इस सरवे से जुड़ी हूई ग्यानवापी की के टीकर एजाज देहमत ने अब से कुछ दिर पहली तैकानी का ताला खोला है तहखाने के अंदर ASI की टीम गुश चुकी है ये जानकारी मिल रही थी कि चाबी नहीं सौपी जा रही है ASI टीम को क्योंकि तहखाने में भी जो सर्वे है वो करना है लेकिन अब ये अपडेट है अब ये जानकारी मिल रही है कि प्रिशासन के हस्तशेव के बाद जो ग्यानवापी का तहखाना है उसे खोल दिया गया है ग्यानवापी की जो केर टेकर है एजाज एहमद आपसे कुछी देल पहले उन्होंने तहखाने का ताला खोल दिया है और अपडेट ये है कि तहखाने के अंदर ASI की टीम गुश चुकी है दूसरा दिन है सर्वे का पहले दिन भी आपने देखा काफी घंटे तक जो ASI की टीम थी उन्होंने सर्वे किया और अब जो है आज दूसरा दिन है आज भी काफी महत पूर्ण दिन है अब तहखाने के अंदर जो है सर्वे ASI की टीम करेगी और अब आपको सीधा वाराण से लिए चलते हैं अमारे संबाददाता अमारे सयोगी विरेश पांडे इस वक्त वाँ से हमारे साथ जुड़े हुए विरेश शा अभी मैंने दर्शकों को बताया कि प्रशासन के हस्तक शेप के बाद तैखाने को खोल दिया गया है लेकिन एजाज अहमद जो मस्जिद के केरटेकर है प्रशासन लगातार कल से प्रयासरत था कोशिश कर रहा था उनके प्रियास के बाद प्रशासन सफल हुआ है और प्रशासन के हस्तक छेप के बाद एजाज अहमद जो केरटेकर है मस्जिब के उन्होंने तहखाने को खोल दिया है हिंदू सुत्रों से हिंदू पक्षकारों का जो सोर्स हमारा उसके जरिये जो खबर आ रही है वो तहखाने में सर्वे की टीम पहुच गई है तहखाने के अंदर बहुत सारी ऐसी कलाकृतिया मिली है जिनके बारे में हिंदू पक्ष दावा कर रहा है जो हिंदू पक्षकार हैं वहां मौजूद हैं जी सर्वे की टीम में मौजूद पक्षकार जो हमारे सोर्स हैं उन सब का दावा है कि तहखाने के अंदर सर्वे की टीम घुसी है और वहां पर कलस मिला है वहां पर मुर्तियां मिली हैं और साथ ही साथ दिवारों पर कमल की आक मिली हैं ऐसे में जो दावा लगातार हिंदू पक्ष की तरफ से किया जा रहा था और उसे भरोसा था वो आश्वस्त था वो लगातार इस बात का भरोसा दिला रहा था कि हम केवल आस्था की बात नहीं करते बलकि हमें ये भरोसा है कि वैग्यानिक परिक्षन सर्वेक्षन के बाद भी हमारा जो आस्था का दावा है उस पर मुहर लेगी फिर से एक बार विरेश फिर से दर्शकों को बताएं कि सुत्रों के हवाले से क्या जानकारी आपके पास क्या मिला है अंदर देखिए जो ग्यानवापी जो यहां से मुस्किल से हमलों को बैरिकेट करके रोका गया है पचास कदम के दूरी पर है वहां पर सर्वे चल रहा है और हिंदू पक्षकारों की तरफ से जो सोर्से से हमारे पास जानकारी आ रही है उसमें स्पैस्फिक तरीके से मैं आपको बत लज गई है और वहां मानें तो सुत्रों की तो मूर्ति के अलावा एक दो फिट का त्रिशूल मिला है साथ ही पांच कलस मिले हैं कमल निशान आकरितियां दिवार पर मिली है एसाई अपने हाइटेक इंस्ट्रूमेंट्स के जरिये मूर्ति के कालखंड का पता लगा रहा ह एक चार फिट की मूर्ति मिली है जिस पर कुछ कलाकृतियां है यानि मैंने आपको बताया कि पांच कलस मिले हैं कमल का निशान दिवारों पर जो उभरा हुआ है वो मिला है और जो मूर्ति मिली है उसे हाइटेक उसे बहुत संभाल कर एसाई की टीम उसकी जाज कर रही है उसके कालखंड का जाज किया जा रहा है कि आखिर ये मूर्ति किस कालखंड की है क्योंकि एसाई के पास जो सर्वे की टेकनिक है आई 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 टी कानपूर से जो जावेद अली के साथ संपर्क के साथ जो एसाई लगातार सर्वे कर रही है यानि मुसलिम जावेद अली प जरिये उस मूर्ती के कालखंड को भी जानने की कोशिस कर रही है बड़ी सम्हाल कर कोशिस किया जा रहा है और दिवारों पर जो आकृतियां हैं कमन निशान की आकृतियां हैं जो कलश मिले हैं जो सबको भी हाइटेक तरीके से उसकी चाच की जा रही है तहकाने में SI की टीम हिंदू पक्षकारों के सोर्सेश से ABP निउस पर बड़ी ख़बर एक्स्क्लूसिव खबर मैं आपको दे दू कि तहकाने की चाभी केर टेकर एजाज अली ने सौप दी है अब से कुछ देर पहले सौपी है कल से लेकर आज तक प्रशासन जिरा प्रशासन लगातार प्रया देव के नारे से गुंजा एमान इस ग्यानवापी और बाबा विश्वना धाम के कॉरिडोर के पास की सड़क पर हम दिखाना चाहेंगे कि सुरक्षा एजेंसीज जो हैं वो हाई एलर्ट पर हो गई है जैसे ही ABP निउस पर ये खबरे आई हैं ATS के कमांडो ने मोर्चा समाल लिया है शार्फशूटर ATS के जो कमांडो हैं वो 300 मीटर के दायरे में घरों पर चड़े हुए हैं छटों पर चड़े हुए हैं किसी के आने जाने पर रोक है यानि इन जो घरों को आप देख रहे हैं इनकी छटों पर ATS के कमांडो लगबग हजार की संख्या में जो यूपी पुलिस के पीसी के जवान होंगे और साथ सी साथ उत्तर प्रदेश पुलिस के जवान होंगे रैपीड एक्षन फोर्स के जवान होंगे अर्फ जैनिक बलों को तैनाद किया गया है ला एन आडर कानून बेवस्ता प्राथ मिकता है मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ की सोरसे से खबर देदूं की आज सुबा सुबा मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने टेलीफोनिक वारता के जरिये यहां के पुलिस कमिस्नर जिलाध हिकारी और मंडलायुक कौशल राज सर्मा से वारता की कानून बेवस्ता के बद्धे नजरूने दिशार निर्देश जिया पत्रकार्ता क्या है? पत्रकार्ता का मतलब है सही जानकारी इकठा करना और तत्थे बताना पत्रकार्ता जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूत है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात 9 बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम है